नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, इस वीडियो में हम सीखेंगे कि हम यदि excel sheet के अंदर काम कर रहे हैं और excel टेबल के अंदर हमें प्रत्येक रो के बाद में दो दो रो insert करनी हो तो हम किस प्रकार से करेंगे। तो आइए चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसे कि आप देख रहे हैं, मैंने excel टेबल बना रखी है। अब हम ये चाहते हैं कि प्रत्येक लाइन के बाद में दो दो लाइन insert हो जाए। अब देखिए, मोस्टली लोग इसे लाइन को insert करने के लिए आप क्या करते हैं, जैसे यहाँ पर रो को insert, रो को सिलेक्ट करते हैं, फिर insert के ऊपर क्लिक करते हैं। ठीक है, इस प्रकार से दो दो रो insert करते हैं। लेकिन मान लीजिए आपका काफ़ी लंबी शीट है जिसमें चालीस पचास हज़ार एंट्रियाँ हैं और यदि आपको एक एक रो को मैनुअली सिलेक्ट करके insert करना पड़े तो आपका काफ़ी समय ख़राब हो जाएगा। तो इसके लिए एक शॉर्टकट तरीका है, आप यदि उस शॉर्टकट तरीके से करेंगे तो आप बड़े आसानी से एक मिनट के अंदर सभी रोज़ को insert कर सकते हैं। तो आइए चलिए वो तरीका सीख लेते हैं। देखिए, सबसे पहले मैं इसको एज इट इज़ कर देता हूँ। देखिए, रो insert करने के लिए सबसे पहले मैं इस टोटल को यहाँ से हटा देता हूँ। ये मैंने इस टोटल को यहाँ से डिलीट कर दिया। अब उसके बाद में मुझे यहाँ पर सीरियल नंबर मेंशन करने हैं, तो मैं यहाँ पर सीरियल नंबर मेंशन कर देता हूँ। उसके बाद में आपको दो दो रो insert करनी है तो आप एक बार इसी सीरियल नंबर को नीचे पेस्ट कर देंगे। मैंने इसको नीचे पेस्ट कर दिया। अब देखिए मैं इसे किस प्रकार से, अभी एक बार और आपको इसको यहाँ पर नीचे पेस्ट करना है। आपको दो रो, रो insert करनी है तो आपको दोबारा से इसको यहाँ पर पेस्ट करना होगा। देखिए, सीरियल नंबर मेंशन करने के बाद में आपको इस पूरे एरिया को सिलेक्ट कर लेना है। जहाँ तक आपने इसमें सीरियल नंबर डाले हुए हैं आप उस पूरे एरिया को सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में आपको देखिए यहाँ पर जाना है सॉर्ट एंड फिल्टर के अंदर। आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे, देखिए ऑप्शन मिलेगा कस्टम सॉर्ट, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। फिर देखिए कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा, यहाँ पे लिखा है सॉर्ट बाय, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। अब ये देखिए आपने सीरियल नंबर जी कॉलम के अंदर डाले हुए हैं तो आप कॉलम जी को सिलेक्ट कर लेंगे और सॉर्ट वैल्यूज़ में आप वैल्यूज़ ही रहने देंगे और इसमें ऑर्डर में स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट आपको सिलेक्ट करना होगा। देखिए इसमें ऑलरेडी सिलेक्ट है, आपको सिलेक्शन में नहीं है तो आप इसको सिलेक्शन में स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट करेंगे, फिर ओके कर देंगे। ठीक है, जैसे ही आप ओके करेंगे देखिए सभी के बीच में दो दो रो insert हो गई हैं। ठीक है, इसी प्रकार यदि आपको तीन तीन रो insert करनी है तो आप इसको तीन बार सेम नंबर को कॉपी पेस्ट करेंगे। ठीक है, जो जितनी भी आपको रो insert करनी है आप उन सीरियल नंबर्स को उतनी बार नीचे कॉपी पेस्ट करेंगे, फिर सिलेक्ट करके स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट करेंगे तो आपके रो insert हो जाएंगे। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। ऐसे और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं, जिससे ऐसी वीडियो आपको मिलती रहे और आप वीडियो देख सकें। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो मिलता हूँ नेक्स्ट टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।